हेलो प्यारे बच्चों SMG के online platform पे आपका स्वागत है बच्चों आपकी तैयारी कैसे चल रही है आशा करता हूं कि आपकी तैयारी जो है बहुत ही अच्छी चल रही होगी आपकी डेटुटे मैथ और जीके की क्लास है जो अपलोड की जा रही है आपको करना सिर्फ क्या है बनाने हैं और अपने तैयारी को डेटुटे करता रहे हैं तो अभी अपनी जो कल लाश्ट जो क्लास थी उसमें भुकम्प को पढ़ रहे थे और हमने उस क्लास में जो है आपसे जगर किया था प्राकर्ति किया मानों जनीत कारणों से उत्पन भूमी में कमपन जो होता है हुकम्प आने के कारण क्या-क्या थे उसके पर भी हमने डिस्कस कर लिया वह कंप का पूरू अन्वान कैसे लगा है जासकता है यह भी हमने देखा बेटा फिर हमने से स्मो लोजी सिस्मोग्राफ और एक्रस्ट्द के बारे में भी दिख लिया था आज जो हमारी जो क्लास रहती है भुकम पार्ट टूँ हुकंप कि भाग मैं तेड कर सेकुंड यहां सबीमे बड़ा पड़ना है वह हमने लाश्ट क्लास जब जा रहे थे तो हमने भुकम मूल और भुकम अधीक रहे में देख रहे थे स्टार्ट करते हैं भुकम मूल और भुकम अधीक के आदर के बारे में करहें था आक आ네 में आपकी नौट-बुक में शाहिद वह बनाओगा देख लेका कि का दो शब्द आते आपने सामने भुकप मूल जिसे हम फॉकस भी बोल सकती है और यह गयता है, अधीक अधीक एंद क्या अधीक एंद्र जिसे अंब वांटा बोल Сकते हैं, EPTHER क्रेशां पर व क्या पर रूसकते हैं, जहां से भेटा मत्मप की उतपत्ति होते हैं जहां से भुकंप की उतपत्ति होती है उसे भुकंप किंवेचियो और करफ dual और सर्फ्रेश द्रातल पर जहां पर हमें सबसे पहले इसे ship का अदो waar withdraw होता है उसे हम बोलते हैं अधी कहंद्र क्याइं कि अधी कहंद्र कि Serial कि कुछ नहीं परसन मंता अ कि मूंधर वारे मिकल का जाते आया जहां से द्रातल में वकंप की उत्पत्ती होती है उसी अधिक my the में है एक लाइन में complete हो जाता है इसको लिख भी लेते हैं वेटा कि भुकम्प कि आ मुझे लिखेंगे कि जिस स्थान कि इस थान कि जिस थान से भुकम्प की उत्पत्ती होती है जिस थान से कि भुकम्प की कि उत्पत्ती होती है इसको इस प्रकार में लेख जाए ध्रादल के आंत्रिक भाग में इसके साथ एक शब्द और वी जोड़ो आंत्रिक भाग में लिख दोगे मतलब लेकर जो भुकम्प की उत्फत्ती होगी ध्रादल के आंत्रिक भाग में जिस स्तान से भुकम्प की उत्पत्ती होती है उसे हम बोलते हैं वह ओक अमुटार याज फॉकस हमारे सामने दूसरा जो शब्दारा था अधीके अंद्र कि अधीक अंदर के बारे में कुछ बैटा प्लेक्ट से रहते हैं अधीक अंदर जो हता है भुकम्ब मूल के समकोन पर होता है समकोन बेटा यह देखिए बीटा यहां भी मैं देखूं इसके बीजवें 90 डीग्री यह कौन मैंसि आएगा कि इसके एकटम समकोन के होगा फुकम्ब मूल के समकोन पर होता है पहला प्रक्ट के इसी स्थान पर पहुंचती है जब यह बुकंप मूल में जब बुकंप के तरंगों की उत्पत्य होगी द्रातल पर जिस सबसे पहले पहुंचेंगी वह अधी के अंदर ही होगा तो सबसे पहले बुकंप की तरंगे इस तान पे पहुंचती है ठीक है सिस्मोग्राफ मैं ने देखा लाश्ट क्लास बता है एक शब्द बताया था सिस्मोग्राफ ग्राफ पर भुकंप का अंकर तो सिस्मोग्राफ जो होता है वेटा अधी के अंदर पर ही लगा होता है वुकंप का जो सरवादिक प्रभाव है अधी के अंदर पर ही देखा जाता है और अधी के अंदर के उपर ही हमें जो भी हमें की और टरंगे होती है उनका भुकम्बी तरंगों कोंकर यूल यह से इंद यह पर की ni है था युट इखने हैं प्रद के अबढ़े में हमारे पार्स आकांश विरेते वीट अंधीर झारी के एक टिक से इसे एह hacerlo accept कि भुकंप मूल के समकोन पर होता है कि भुकंप मूल के समकोन पर होता है सर्वप्रथम सर्वप्रथम भुकंप की सरंगे यहीं पहुंचती पहुंचती है कि अधि के अंदर पर ही सबसे पहले में ध्रातर पर जो है वोकंप का अनभव होता है है कि आधी केंद्र पर धी लगा लगा कर दो और यह हुआ जो प्रवाधिक है फूकंप का सरवाधिक π्रभाव सटाया इसी स्थान पहलेता है अधी इंदर नहीं जैसे जीम दूर जाते जाएंगे जो हम गवी जो प्रवता होती है स्पिड़ द धीरे दिरी और को होने लग जाठी है नugen장 कि खूकंप का सर्वाधिक रभाव यहीं होता है यहीं होता है उकम्प गाजो सर्वाधिक जो प्रभाव है अधी के अंदर पर ही होता है अधी केंदर अधी केंदर पर हुकम्प अधी केंदर पर अधी केंदर से लिगो बिटा अधी केंदर से कुछ दूर कर दो जाने पर हो है अधी केंदर से कुछ दूर जाने पर हिए तरंगों है का था यहां लगाया दाका सिर्गताच करो कि अ स्पिलिर कर सकते ही जो कुछ दूरी पर जाने के बहाद ही पता लगता है कि यहां पर जो बुक माईं किस परकार की तरंगों का मैं सामना कि तो अधिक एंदर के बारे में हमारे सामने कुछ से हैं रफक हैं पर होता है सब्सक्रायि तरग्में यहांती है सिस रमप यहीं पर पहुंचती है जो इन्दर यही पर होता है रोता है तो हमने गूल और दी आप आठीери के वारे में किने साहे तो शब्र अपर फिर से आइसो आइसो सिस्मल और सेकंड जोशब दाते है वेठा होमों इस होमों सिस्मल आइसो सिस्मल और हम होमो इसमल देखते वेटा है कि माल लीजिए यह परत्वी पर कुछ स्थान है एक दो तो तीन जो जो राउंड कर रहा हूं हमारे द्रातलिया परत्वी या अर्थ के अपर कुछ स्थान है यह जो पांच मेरे पॉइंट बनाई है पांचों स्थानों पर फैसे हैं कहें यहां पे फुक कंपगी जो यंतर था हमनें लाफ भीटा कि यह तर्श कैन में अनौंडिया था रिक्तरक्रश क्यान सब्सक्राड़ अगां इसकी वादद से देखा जाता की िन्स पाइंट किकंच इस taper क हिसल भी पॉइंट के नाम देता हूं पॉइंट ये कुछछ पॉईंट्स से महां लीजिए यहां पर चो भुकम की त्रीवता थी रिक्टर स्कैल के माध्यमसे में पता लगया कि यहां पर जो को न् баз पोईंट पाँच्र की यहां पर पांच-5 एक्टर की स्वाइफ तरिट थी यहां पर भी 50.5 5.5 कर पांच्ट की तबंट पांच पांच यहां में तेक यहां पर देख हैं यहां पर दोघ देख लिए समये पर से पाँच जिगाओं का अंकन किया कि यह पाँच जिगाओं पे जो इस्फान वाले स्थानों को मिलाने वाली देखाय जैसे बोकम्प कि तरूटा बेठा समान है लो कम की तरुटा से ने पांच स्थानों को मिलाने वाली रेका हमें की या यह देखो एक बोल सकते हैं कि यह जो है आइसो सिस्वल का आर्थ होता है समान वुकम्पिये तिरुता वाले थानों को मिलाने वाली रिखा क्या बोसकते हैं कि अब लुद्धा वाले स्थानों को मिलाने वाली स्थानों को आइसो सिस्मल से यह आपको याद रखना है समान तिरुता वाले स्थानों को जो भी है जहां पर समान तिर्वता के मतलब एक समान तिर्वता के जो भुकममाई उन स्थानों को मिलाने वाली देखा कों क्या बोलेंगे बेटा ईसो शिसमत चलो जी बात करते हैं दुबारें इसकी ती उरता हमने देख ली तो प्र फिर ने पांच पॉइंट बनाएं वेटा फिर से पांच पॉइंटों का निर्मान करें पॉइंट ए पॉइंट बी पॉइंट सी पॉइंट डी पॉइंट इप हमने फिर से पॉइंट बनाएं दूसरा जो है हेमोसिसमल वह क्या गड़ता है समान समय में माल लेजिए यहां पर भी पांच एएम मस्ल rằng वह प्र प्र भी पॉट इंच कर कि अल्रो Sun के आम यह एए य की पर में में ने देखा विदा सब्झाइं जिर कि पर भी है था सब्सक्रान है को कुक्पय जब की फर आया है शाम के पांच पीएम और दीपर कर सकते हैं कोई दिखत वाली बात नहीं है इस जो है मोसिसमल LINE है विटा है मोसिसमल लाइन क्या करती है समान समय के एक समान समय में आने वाले बुकम्पोगों मिलाने वाली देखा जैसे बीपर भी पात पीजाया एर पर भी पांच जाया तो यह बी इसे इनका जो टाइमिंग एंगी समय पर यहां पर बोखम पाए वेटा थो इन लाइनों को मतलब स्थानों को मिलाने वाली रिखांको क्या बोलोंगी हेमोसिसमर लिख सकते हैं कि एक ही करें ले नहीं मैं कि आने वाले खो कंपों एकी समय में आने वाले खोंप विकम रिची समय में आने वाले तो कंप स्थानों को मिलाने वाले अ एक ही समय में आने वाले भुकम्प एक ही समय में आने वाले भुकम्प को समय में आने वाले भुकम्प को स्थानों को मिलाने वाले रिखा एक गालिध मेटा समान त्रिवता को मिलाती है कि हैसं समógBy आने वाले स्थानों को मिलाने वाली यहां पर example लिए पुट बना के पॉइंट बनालो यहांपर बेटा यहांपर 5.5 यहां पर भी पाउंच पॉइंट पांच ये दो स्थान हैं इनमें समान समय में भुकम पाय झालति जो ए समान रही तो उनको मिला दिया जब कि हमने पॉइंट ए का पॉइंट फूइंड यहां पर भूखन पाच के ऐम आया है तों सुदा यहां पर भी पांच इनम आ यहां है दो है पांच थे एैम कि मान कि समय अस्थानों को मिलाने वाली कि मान समय अस्थानों को मिलाने वाली रेका तो आइसोसिसमल और हैमोसिसमल के अधिक यंद्र को देख लिया तो कमक मूल को देख लिया अब हमारे सामने भुकंप की तरंगों के बार वहते हैं जो पॉइंट आता है वह आता है भुकंप की तरंगे, भुकंप की तरंगे, बेटा भुकंप की तीन तरंगे होते हैं, लिख सेक्टे हूँ, भुकंप की तीन तरंगे, कौन कौन सी बेटा, देखेंगे, पर्ष्ट है, पी, एस, और एल, घड़ा ये नाम दियोंगे, जो बुकंप की तरंगे हैं, उनका वर्किकन जो किया गया है, वर्किकन की अदारपर, पीन भागों में बाटा गया है, पी, एस, और एल, पी तरंग, पी तरंग, एस तरंग, पी तरंग, पी तरंग, एस तरंग और एल तरंग, पी तरंग, एस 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 तरंग, और तरूसड है यह का में अधieves कि पी और आस जो त्रूंग होती है उसको लोце ग्रभिच अगु कह बना कि क्या बहुत तरहरए उसको बोलते। धरातरी है और सबसे पहले हमें यही पता होना चाहिए कि वेटा वुकम की तरंगे कितनी है तीन कौन-कौन सी है पी-एस और अब इनका वर्क क्या रहता है वह भी हमें थोड़ा पता होना चाहिए पीड क्या रहती है यह किस प्रकार चलती है इनकी दो-दो बातें तिक दिन गशेखए की रूप में देख लेते मिटा के भी जा सबसेख़ाने पीफ है और सब्सक्राइब अदेक्स प्रेक लिए हैं इनडेक्स से देख लेते हूं कि अब से पहले मेटा पी फ्रंग की बात करें इसकी गती की बात करें सो जो फीट रग होती है बटा 6-13 किलो मेटर प्रती सेकंड की चलती है 6-13 किलो मेटर प्रती सेकंड हमने एक सेकंड के अंदर यह लगबग जो पीतरंग होती है करती है क्या करती है इसका चलने का तरिक ताह कुचन और परसन के स्वक्रान चलती है संकूचन वे परसरन पर फिर यह चलती है तो चट्टानों में बेटा क्या आता है संकूचन और परसरन होता है यह फोष झाल पर गैस में है तीनों भागों में चल सकते है यह भोष में पी चलती है वेटा तरल में भी चलती है और गैस ये भागने भी चलती है जब्कि हम ऐस तरंग की बात करें तो इसकी जो गती होती है चार से लेके साथ किलो मिटर प्रती कि यज़ चलती है तो गर्थ कि और कि उत्थान एए वी जो बहुत है पो एस जो चलेगी तो चट्टानों में की गरत और उत्थान में होगा यह वीटा केवल ठोस में ही चल सकती है हो में में जलती है कि यह तरल और गयस नहीं ड comigo भाग होगा तो यह दोंग है लुप्त हो जाती है या ब्लुप्त हो जाती है बात करते हैं h नुक्सान होता है जब भुकं बाते एंखर मादियम से सरवाधिक नुक्सान होता है सरवादिक नुक्सान है कि अल तरंग तर्वादिक जो नुक्सान होता है कौन से तरंग से होता है यह वेटा धरातल त्वे तागरी है कि दोनो थक्तो थो पपाहतो Oh है है कि decides go है कि दोनों भाउगों में लूट है किendy Soul две दोनों भाउगों में कहले दीर था तो जो आपसे पेपर में ग्याम में हमेब सर्वादिक नुक्सान कोँग ची तरंग के मार दीम चे होता है को कौन सी मारत जोगा हंधिक से होगा सर्वाधिक नुक्सान किस प्रसंदेग लेते हैं कैसे आतावेट एक्जाम में क्विश्चन देखो कि रातल कि पर तर्वाधिक पानी किस तरंग से होती और प्रसंदेगा अपको बेटा कि पी एस एस एंट वह और डी पी आएगा पी और एस दो नो कि तो क्या करूं वेटा सर्वाधिक जो नुक्सान होता है एल तरंशे होता है एक क्योश्चन और बनता है हमारे सामने कि वह देख लेते हैं कि तर्वाधिक कि तर्वाधिक कि गती चलने वाली तरंग कि तरवाधिक गती से चलने वाली तरंग कौन सी है और वही पी एस एल एल रहा है तो क्या अंस्वर रहता है तर्वाधिक गती से चलने वाली जो तरंग होती है पी तरंग होती है चलो बेटें नेक्स्ट आगे कलते हैं विश्व में कि तरवाधिक कि को कंप जो है कि परी कि प्रेशांत कि मेखला कि में आते है कि विश्व मेटा सर्वाधिक जो बुकंप है लगबग संपूर्ण वर्ड के जो है 63 प्रसांत में एकला में यह बुकंप आते हैं यह देशों की बात करें सरवाधिक प्रवाधिक भुकंप जापान में आते हैं जापान में प्रति दिन एक बुकंप गाजट का मैसूस हो जाता है और उसकी गति जो है बहुत कम रहती है ठीक है प्रति दिन एक बुकंप अर जब बगांग भाज़ा में चोए मकान वगयरा घर में बणाई जाते हैं तो बुकंप्य दरश्टी से उनका निर्मान किया जा रहा है एक बेटा अता है शब्द नियात नियात कि भूकंब कि नियात बुकंप कब आते हैं खनन चैत्रों में कि खनन इख्यत्रों में प्रिस्ट पॉर्ट ऑट जब बड़ी माइंस होते हैं उनसे कुछ पर्थर वेगारा निकाल लेते हैं वहां पर जो है बंप के धमाकों शेवेटा धमाकी किया जाते हैं तो उनसे जो भूकंप आएगा उन्हें क्या बोलते हैं नियात भूकंप बोला जाता है और एक सुनामी जब समुंदर में भुकंप आते हैं गहरे समुंदरों में जब भुकंप आते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं सुनामी बोलते हैं इसके दुराम बड़ी-बड़ी सुमंदर में लहरे उत्पन होती है जलकी ठीक है तो शुनामी सब्दाजे समुंदर में उत्पन लखनी है तो अराम से होजए कोई दिक्क्त वाली बत्त है नहीं है बस आपको नौट्स तैयार करने हैं तो आज बेटा हमने स्टार्ट किया था अधिकेंदर और भुकम्प मूल से हमने देखा था भुकम्प मूल जिस थान या द्रातल में जिस थान से भुकम्प की उत्पत्ति होते हैं हम क्या बोलते से भुकम्प मूल कहते हैं अधिकेंदर क्या वेटा बुकंप मूल के समकोट पर अधिकंदर होता है सरप्दम जो बुकंप है के यहीं पर आता ए bold समान तृत वाले स्स्थानों को मिलाने वाले मतलब इस दोस्थानों को मिलाने वाली एन berp है कि प्रकार क्यों एक उल्टy और ट्रट क्या बोलते हैं घ्रातल एठ स Questo GREG कर बोलते एक क्मी क्यों कि बोगर्ण जब कि ध्रातल के नजदीग चलती है यह ससाथ से च्वीन प्रती सेगी और यह त्रंग है तीन किलोंटर पॉर 30 सरवाधी की नुक्सान जो होता है यह जो ठोस एस त्रंगहें जो ठोस में चलती है जब कि पी तरग एक टोस त्रल और गैस्ट तीनों में ही चलती है देख लेड़ा एक बार वेटर इपेतन जो वेटाती इस परकार से तलती है है इक है इसल जो चलती है वह यह साब से चलेगी गोगी का टो लास्ट जो एल्गा ılmış करी प्रसन देखेते हैं तर उसने जो बुकंप है जपान में आते परी प्रसांट में एकला जो है पिश्व के सरवाद वुकम पाएंगे नियाद वुकम खनन चेप्टर में आते हैं और सुनामी समुंदर में आने वाले वुकम पू को गहते हैं तो इसके साथ बैटा हमने आज वुकम चेप्टर को कंप्लीट कर लिए आपका काम क्या रहता है आपको सिर्फ नौट्स बनाने करने हैं तैयारी करने और अपने एक्जाम की जो प्रिपरेशन बहुत बढ़ी हैं क्लास को सेयर करना है सब्सक्राइब करना है और तैयारी करते रहना है हंतर यह मुस्करातर यह फिर नेक्ट्स वीडियो में नए टोपिक के साथ मिलते हैं जैहिंग जैवारत